मोदी जी, आपको अच्छा लग रहा है ना मेरे साथ आपत्तिजनक फ़ोटो? बुलाइए, कहाँ बुला रहे हैं? मैं बहुत पसंद हो गई आपको तो बुलाइए, मैं आ रही हूँ। मैं आपको बहुत पसंद हूँ, आप मुझे बुलाइए, मैं आने को तैयार हूँ, लेकिन सिर्फ़ मैं और आप दो ही व्यक्ति रहेंगे वहाँ। इस तरह आपके साथ जो मेरा फ़ोटो वायरल हो रहा है दिन आ, सोशल मीडिया पर, वो जग में आपके लिए बड़ी बात नहीं है, चूँकि पब्लिक आप तक नहीं पहुँच सकती है, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। अभय प्रताप मैसेज भेजा दे दीदी ये क्या हो रहा है मोदी जी के साथ आपका? तब तक दीपक पोस्ट कर दिया, एक कठ मूल्य मोदी जी के साथ आपत्तिजनक वीडियो बनाकर, वीडियो नहीं फ़ोटो सॉरी, और पोस्ट किया था। मोदी जी क्या कर रही है आपके IT cell, क्या कर रहा है आपका सोशल मीडिया सेल? क्या आपको अच्छा लग रहा है? क्या मानूं आपके जानकारी में ये सब हो रही है? आप प्रधानमंत्री हैं, आपके लिए बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम भारतीय नारी के लिए, मध्यम वर्गीय परिवार के लिए बहुत बड़ी बात है जो मेरा आपत्तिजनक फ़ोटो किसी के साथ वायरल हो जाए। ये तो वो यही बात हुई, जो आवाज़ हिंदू पुरुष उठाए तो उसको काट दिया जाए कमलेश तिवारी भैया की तरह, और नारी उठाए तो मेरी तरह उसको, उसके असमत को तार तार कर दी जाए। आपको अच्छा लग रहा है मोदी जी? और अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं जहाँ भी फ़ोन की हूँ, चाहे वो डीसीपी ऑफ़िस में की हूँ, चाहे यहाँ थाने में की हूँ, चाहे चैनल पर की हूँ, एक पीएमओ में मैं फ़ोन की हूँ। पीएमओ में मैं तेईस तारीख को, चौबीस तारीख को फ़ोन की थी, पीएमओ का टू मैं पीएमओ में फ़ोन की, तो मुझे एक ही जवाब मिला, आप कौन बोल रही हैं? सोशल मीडिया पर होता रहता है, फ़ोन काट दी गया। दोबारा मैं फ़ोन की, पीएमओ में फ़ोन काट दिया गया। कल मैं फिर पीएमओ में फ़ोन की, फिर मेरा फ़ोन ये महिला कोई उठा के काट दी, तो मैं दोबारा फ़ोन की तो एक कोई मिश्रा जी उठाए, वो मुझे बोले डीसीपी ऑफ़िस का ये नंबर लीजिए, फ़ोन कीजिए। मैं डीसीपी ऑफ़िस भी फ़ोन की। ये मेरा मोदी जी के साथ जो फ़ोटो आपत्तिजनक वायरल हो रहा है, उसके लिए क्या कोरोना का सिस्टम नहीं है? वो कौन सी ऐसी सिस्टम है जो राजस्थान आकाशदीप को सिर्फ़ चुसलाम के खिलाफ लिखने पर अरेस्ट कर दिया गया? मोदी जी, आपको अच्छा लग रहा है ना मेरे साथ आपत्तिजनक फ़ोटो? बुलाइए, कहाँ बुला रहे हैं? मैं बहुत पसंद हो गई आपको तो बुलाइए, मैं आ रही हूँ। मैं आपको बहुत पसंद हूँ, आप मुझे बुलाइए, मैं आने को तैयार हूँ, लेकिन सिर्फ़ मैं और आप दो ही व्यक्ति रहेंगे वहाँ। इस तरह आपके साथ जो मेरा फ़ोटो वायरल हो रहा है दिन आ, सोशल मीडिया पर, वो जग में आपके लिए बड़ी बात नहीं है, चूँकि पब्लिक आप तक नहीं पहुँच सकती है, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। क्या जाफराबाद, क्या मेरे नारी होने का मुझे सजा मिल रही है?
अस्मत परिवार। और मैं भा, भारत के प्रधानमंत्री से कहना चाहती हूँ जो आपके साथ मेरा फ़ोटो जो वायरल हुआ है जब जब नारी परिवार हुआ है तो इतिहास रची गई है और राजा यूँ तो सलाम तुम्हें वोट नहीं देने जा रही है सिर्फ़ तुमसे फ़ायदा लेगी। और तुम्हारे किसी भी मैं भाजपा सरकार के आज कह रही हूँ किसी भी फैसला का विरोध कर देगी आकर। ये चुसलाम शब्द जो है दमाद बना लीजिए, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन हम भारतीय नारी के असमत को तो बकस दीजिए। आप राजा हैं, आपके सामने हमारे असमत को ललकारा जा रहा है, आपके साथ जोड़ के देखा जा रहा है। और अभी तक आपकी सिस्टम क्या कर रही है? वहाँ मैं आप राजा हैं और आपके साथ मेरा फ़ोटो वायरल हुआ है मोदी जी, मैंने पीएमओ में भी फ़ोन किया है, तीन तीन चार चार बार डीसीपी ऑफ़िस में भी मैंने फ़ोन किया है। क्या सेकुलर बैठ गया है ऊपर? ये सारी नियम कानून हिंदू के लिए है, आवाज़ उठाएगा तो जेल हो जाएगी। इस्लाम के लिए कोई नियम कानून नहीं है। मैं भी किसी के घर की बहू हूँ, मैं भी किसी के घर की बेटी हूँ, मेरे पापा जी को जवाब देना पड़ेगा, मेरे पति को जवाब देना पड़ रहा है समाज में कितना तुमने पत्नी को छूट दे रखा था भारत में हिंदूवादी काम करने के लिए। शर्म आती है, कहीं हमसे धोखा तो नहीं हो गई। लॉकडाउन खत्म हो जाने दीजिए, मरूँगी तो राजा के सामने, या तो मुझे इंसाफ दीजिए, नहीं तो मरूँगी तो राजा के सामने, राजा के ऑफ़िस के सामने। बहुत अच्छा लग रहा है ना भारतीय प्रधानमंत्री को, भारत के प्रधानमंत्री को, जो उनके साथ मेरा फ़ोटो आपत्तिजनक वायरल हो रहा है, अभी तक सुधी तक नहीं ली गई। भाइयों, मैं आप लोग से निवेदन करना चाहती हूँ, जब मुझे ज़्यादा कुछ आता नहीं है सोशल मीडिया पर, सिर्फ़ उस फ़ोटो को पीएमओ में ट्वीट करते रहिए आप लोग, शर्म आएगी। वोट दिया था, क्या नहीं किया भाजपा सरकार के चुनाव में के लिए, क्या नहीं किया। आज जब बात मेरे ऊपर आ गई, और भी आपके साथ बहुत अच्छा, आपको क्या आपके सहमति से हो रही है? राजस्थान में जो मेरे वीडियो को लेकर एफआईआर किए तो नोटेड जवाब भी आ रहा है, बस जवाब लेके क्या मैं अचार डालूँगी? भारतीय नारी की ताकत का अंदाज़ा आप लोग को नहीं है। जब जब भारतीय नारी पर आपदा आई है, इतिहास लिखी गई है, ग्रंथ लिखी गई है, और राजा भी इससे अछूत नहीं रहे। मैंने तो भारतीय भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी को देखा तक नहीं है, हमने सिर्फ़ फ़ोटो में देखा है, और उनके साथ मेरी आपत्तिजनक फ़ोटो। और क्या कर रही है सोशल मीडिया सेल, क्या कर रही है IT cell? सिर्फ़ भाजपा, हम मेरे टैक्स के पैसा से वो लोग को तनख्वाह मिलेगा। तनख्वाह किसी सरकार के बाप के पैसा से नहीं आता है, हमारे टैक्स के पैसा से आता है। मैंने चित्रा त्रिपाठी को मैसेज किया तो उन्होंने जवाब दिया, वायरल होने दीजिए, कोई बात नहीं, देश पर संकट है। ये हिंदुवादी बनने की सिर्फ़ फॉलोअर्स बढ़ाने की परंपरा है। जब मैं हिंदुवादी एंकर हूँ, मैंने जी न्यूज़ के सुधीर चौधरी को फ़ोन किया तो बोले जब मैं देश में नहीं हूँ, क्यों परेशान हो रही है, मुझे भी परेशान कर रही है, मैं आता हूँ तो आपसे बात करता हूँ। मैं जी न्यूज़ के एंकर सुधीर चौधरी को फोन की थी।
पर जो ये फ़ोटो आपत्तिजनक देश के प्रधानमंत्री का मेरे साथ आपत्तिजनक फ़ोटो जो वायरल हो रही है, शर्म आ रही है मुझे। उसके बाद भी IT cell जो सोशल सेल है, चुपचाप बैठी हुई है, अभी तक पता नहीं लगा सके ये फ़ोटो कौन वायरल कर रहा है, कहाँ से डाउनलोड हुआ। किस बात का तनख्वाह ले रहे हो तुम लोग? चाटुकारिता का? है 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 है, कांग्रेस और भाजपा का? कहाँ गई संघ की शक्ति? भारतीय प्रधानमंत्री, भारत के प्रधानमंत्री के साथ आपत्तिजनक फ़ोटो मेरी वायरल हो रही है। अच्छू सलाम के खिलाफ एक शब्द कोई लिख दे या बोल दे तो उसको जेल हो जा रही है। कहाँ गई संघ की शक्ति? अगर उन्हें मैं इतना ही पसंद हूँ तो गाड़ी भेजे मैं जाने को तैयार हूँ। तो अगर इतनी अच्छी मैं लग रही हूँ तो गाड़ी भेजे मैं जाने कहाँ आऊँ? वो मुझे बताए, मैं आने को तैयार हूँ उनके पास। अगर मैं नहीं आई तो ब्राह्मण की बिटिया नहीं, वो पहले बुलाए मुझे। मैं आजीवन इस्लाम विरोधी हूँ, इस्लाम की नीति विरोधी हूँ और रहूँगी।